Hello friends, APNA KITCHEN me aapka swagat है। आज मैं टेंगरा मछली की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, टेंगरा मछली को मैं अच्छी तरह से साफ़ कर ली हूँ। उसके बाद साफ़ पानी से धो करके एक प्लेट में निकाल ली हूँ और सारा पानी निथार ली हूँ। मैं 400 ग्राम टेंगरा मछली ली हूँ। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मछली होती है ये। अब एक बाउल में हम लोग मछली को रख लेंगे। फ्रेंड्स, ये छोटी साइज़ की ही मछली होती है, ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। अब इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये छोटी साइज़ की मछली होती है, लेकिन खाने में टेस्टी होती है, लेकिन बनाएंगे अच्छे से तब टेस्टी लगेगी। बहुत से लोग होते हैं कि अच्छे से नहीं बना पाते हैं तो मछली ख़राब हो जाता है और टेस्ट बिल्कुल भी नहीं अच्छा बनता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से टेंगरा मछली बनाएं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आप वीडियो पूरा देखते रहें। अब हम मसाले तैयार कर लेते हैं। मिक्सर ग्राइंडर के जार में हम डालेंगे छः छीली हुई लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च, एक मोटा कटा हुआ प्याज, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, एक मोटा कटा टमाटर, आधा छोटा चम्मच सरसों। तो सरसों कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पीला या काला। आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच धनिया, 10 से 12 काली मिर्च के दाने और डाल देंगे दो चम्मच पानी। अब इन सारे मसालों को पीस लेंगे। तो देखिए मसाले पीस चुके हैं। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे और गैस ऑन कर लेंगे। उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब चारों तरफ इस तरह से देखिए कढ़ाई में तेल को फैला लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे मैरिनेट किए हुए टेंगरा मछली। तो इस तरह से देखिए चारों तरफ फैला करके डालें और टेंगरा मछली डालने के बाद गैस का फ्लेम तुरंत लो कर देंगे और एक तरफ से एक मिनट तक फ्राई होने देंगे। तो देखिए एक मिनट हो चुके हैं। अब दूसरी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ भी एक मिनट तक फ्राई होने देंगे। तो ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो मछली टूट जाएगी। बस एक मिनट तक ही लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे दोनों तरफ से। तो देखिए फ्रेंड्स, टेंगरा मछली फ्राई हो गई है। अब हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में दो चम्मच तेल और डालेंगे और अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब उसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच मेथी और मेथी को हल्का सा चटकने देंगे। जब मेथी चटक जाएगा तब उसमें ऐड करेंगे पीसे हुए मसाले और मिक्सर ग्राइंडर के जार में दो चम्मच पानी डाल करके खंगरा करके डाल देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर सात से आठ मिनट तक मसालों को भूनेंगे। फ्रेंड्स, जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी मछली, तो इसलिए मसालों को अच्छी तरह से ज़रूर भूनें। तो देखिए सात से आठ मिनट हो चुके हैं, मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी कटोरी पानी और डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक ग्रेवी के स्वाद के अनुसार डालें, क्योंकि हम लोग टेंगरा मछली को मैरिनेट करते समय नमक पहले भी डाले थे। और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और ग्रेवी में उबाल आने तक का वेट करेंगे। तो देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब एक बार हम इस तरह से चला देंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे। अब इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए टेंगरा मछली और अच्छी तरह से ग्रेवी में डुबा देंगे। बहुत से लोग टेंगरा मछली को फ्राई नहीं करते हैं, तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी ऐसा ना करें, फ्राई ज़रूर करें मछली को, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब लो फ्लेम पर ही ढक करके दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी टेस्टी टेंगरा मछली बन के रेडी है। इस तरह से बनाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो मछली को फ्राई ज़रूर करें, बिना फ्राई किए बनाएंगे तो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगा और टेस्ट एकदम ख़राब हो जाएगा। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से टेंगरा मछली बनाएं, खाएं, खिलाएं, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और सब लोग तारीफ़ करेंगे। तो अगर टेंगरा मछली की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।